ऐसे तो इंडिया के बारे में हम लोग बहुत कुछ चानते हैं, जैसे कि यहां सारे धर्म मिल कर रहते हैं, अठारा सौ से उपर भासाई बोली जाती है, सबसे ज़्यादा तेवहार भी इंडिया में ही मनाए जाते हैं, लेकित आज आज आपको कुछ ऐसे फैक्स बताऊंगा जिसे सुनकर आप और गर्ब से कह सकोगी, कि हां हम इंडियान हैं, और इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि लास्ट के कुछ फैक्स बहुत तमदार हैं, सो फ्रेंट्स, वेलकम टू माई चैनल और प्लीज सपोर्ट मी बाई सब्सक्राइबिंग माई चैनल, क्योंकि ऐसे हैं इंट्रेस्टिंग फैक्स आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेंगी, फैक्स नमबर वान, भारत पूरे विश्व में सबसे तेजी से बढ़ता हुआ टेलिकॉम मार्केट बन चुका है, और सबसे सच्टे कॉल रेट भी इंडिया में ही हैं, फैक्स नमबर टू, पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा न्यूज चैनल इंडिया में ही चलती हैं, और सबसे ज़्यादा न्यूज पेपर भी इंडिया में ही मिलते हैं, फैक्स नमबर थ्री, एलजेब्रा, प्री गॉनमेट्री और कैलकुलस, जैसे higher mathematics का जन भी इंडिया में ही हुआ है फैक्ट नंबर 4 पुरे विश्व में इंडिया सावा सो कलोड आवादी के साथ सबसे बाड़ा democratic country बन जाता है फैक्ट नंबर 5 USA के बाद इंडिया में ही इस दुनिया में सबसे ज़ादा इंग्लिस बोलने वाली आवादी रहती है फैक्ट नंबर 6 जीरो जिसके बिना 10, 100 और 1000 का कोई value ही नहीं रह जाता उसका invention भी इंडिया में ही हुआ है फैक्ट नंबर 7 इंडिया पुरे दुनिया में सबसे ज़ादा milk produce करता है जो की लगवग 16% है पुरे world production का फैक्ट नंबर 8 क्या आपने कभी floating post office के बारे में सुना है ये पुरे दुनिया में सिर्फ एक है जो की जम्मू कास्मिर के स्रीनगर सिटी में है और इस विश्व में सबसे ज़ादा post office भी इंडिया में ही है फैक्ट नंबर 9 पुरे विश्व में सबसे पहले चीनी का यूज भी इंडिया में ही हुआ था फैक्ट नंबर 10 क्या आपको पता है इस दुनिया में सबसे ज़ादा सोना भी इंडिया में ही खरीदे जाते हैं फैक्ट नंबर 11 सैंपो जिसे आज पूरी दुनिया यूज करती है उसका भी आविस्कार इंडिया में ही हुआ था फैक्ट नंबर 12 चांत पे सबसे पहले पानी का खोच करने वाला भी इंडिया ही था फैक्ट नंबर 13 तकसिला विश्व विद्याले इसका नाम तो आप लोगों ने जरूर सुना होगा जो की सबसे पहला विश्व विद्याले है इस दुनिया का वो भी इंडिया में ही है फैक्ट नंबर 14 इस दुनिया का सबसे उचा किरकेट ग्राउंड इंडिया में ही है जो की हिमाचल प्रदेश में है लाग से भी जादा एक्टिव मस्जीद हैं जो कि किसी भी दूसरे में कंट्री से बहुत जादा है फैक्ट नमबर 16 आज तक जितनी भी कबड़ी वर्ल्ड कप हुई है वो सब इंडिया ने ही जीती है फैक्ट नमबर 17 क्या आप जानते हैं कि स्विजर लेंड में 26 मई को साइंस्टे मनाया जाता है और ऐसा हमारे फॉर्मर प्रेसेडेंट डॉक्टर एपी जे अब्दुलकलाम के सम्मान में मनाया जाता है क्योंकि उसी दिन सर एपी जे अब्दुलकलाम वहां गये थे तो फ्रेंट्स आज के वीडियो में बस इतना ही अगर मैं कुछ फैक्ट भूल गया हूँ तो आप मुझे कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं और वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताओ कि कौन सा फैक्ट सबसे अच्छी लगी और वीडियो को लाइक और सेयर जरूर से जरूर करो मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में जै हिंद जै हरियाना वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करके ही जाना